नमस्कार, आप देख रहे हैं genius maker. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम calorie के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। जब भी आप दुकान खाने पीने की चीज पैकेट वाला खरीदने के लिए जाते हैं तो उस पैकेट में लिखा रहता है कि इसमें इतना किलो calorie ऊर्जा है, इसमें इतना calorie ऊर्जा है। तो आखिरकार ये calorie है क्या? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इतना बारीकी से आपको चीजों को समझाएंगे कि आप जीवन में कभी नहीं भूलेंगे कि एक calorie कितना होता है। एकदम बारीकी के साथ समझ में आपको आ जाएगा, चिंता करने की जरा सा भी जरूरत नहीं है। तो प्लीज इस वीडियो को अंत तक आप देखिए और सारी बातों को समझने का प्रयास कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस प्रकार जिस प्रकार एक केजी को आप समझ करके बैठे हुए हैं, एक केजी एक किलोग्राम, जैसे एक केजी का आप बाट को कभी न कभी जरूर उठाए होंगे, है कि नहीं? आपको महसूस हो रहा होगा अंदर से कि भाई एक केजी इतना होता है। अगर कभी आप एक केजी आलू देखेंगे, एक केजी प्याज देखेंगे, एक केजी संतरा देखेंगे तो आपको अनुमान हो जाएगा हाँ एक केजी के आसपास है, क्योंकि वो आपको महसूस है, उसको आप समझे हैं दिल से, बारीकी से, ठीक है। तो दोस्तों, जब आपको एक केजी के विषय में समझ में आ गया है, अनुभूति हो गई है, तो फिर अगर हम 50 केजी की बात करें तो भी आपको समझ में आ जाएगा, अंदर से अनुभूति हो जाएगा, अच्छा 50 केजी, ठीक है। अगर 100 केजी का बात करें तो ये भी आपको समझ में आ जाएगा, 500 केजी का बात करें ये भी समझ में आ जाएगा, 1000 केजी का बात करें ये भी समझ में आपको आ जाएगा। इसके रिस्पेक्ट में सारा काम इसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, क्योंकि आप एक केजी को सही ढंग से जान रहे हैं। तो भाई 5 केजी रहे, 50 केजी रहे, 100 केजी रहे, 500 केजी रहे, कुछ भी रहे, आप आसानी से समझ जाते हैं इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो उसी तरह दोस्तों हम लोग जानेंगे सबसे पहले one Calorie के विषय विषय में कि भाई एक calorie में कितना होता है, एक calorie आखिरकार है क्या। तो फिर 500 calorie, 2000 calorie, 1800 calorie, ये सब अपने आप समझ में आने लगेगा, चिंता करने की कोई बात नहीं। तो चलिए जानते हैं कि भाई एक calorie कितना होता है। तो यहाँ पर डेफिनेशन में अगर देखें दोस्तों तो यहाँ पर लिखा गया है the amount of heat, the amount of heat यानी कि उष्मा की मात्रा needed to increase the temperature of a one gram of water by one degree Celsius. अगर हम हिंदी में देखें तो उष्मा की उतनी मात्रा जिससे एक ग्राम जल का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ जाए। शायद आपको समझ में नहीं आया होगा, तो समझाते हैं, चिंता नहीं करना है भाई, समझ में सब कुछ आएगा आपको। देखिए यहां पर हम एक बूंद जल लेते हैं, बड़ा सा बूंद है यहाँ पर, ठीक है, एक बूंद। हालांकि अगर पानी की अगर चार पांच बूंद अगर हम लें तो एक ग्राम हो जाता है। समझिए ये बड़ा सा बूंद है और इसका अगर वजन की हम बात करें, इसका द्रव्यमान की बात करें तो वन ग्राम है, वन ग्राम, एक ग्राम, ठीक है। अब दोस्तों इसमें हम हीट देंगे, क्या देंगे भाई? हीट, यानी कि उष्मा।
अब हम इतना उष्मा देंगे, इस जल को हम इतना उष्मा देंगे कि इसका टेम्परेचर मान के चलिए कि 25 डिग्री सेल्सियस है तो बढ़ करके 26 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो जितना हमको हीट लगा है, जितना उष्मा खर्च हुई है एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में इस वन ग्राम वाटर का, वही कहलाता है one Calorie. क्या कहता है? One calorie. तो एक्चुअली यहां पर ये जो calorie है ना दोस्तों, ये यूनिट है। क्या है एक्चुअली? ये यूनिट है। किसका? तो एनर्जी का। एनर्जी कौन सा? तो यहां पर अगर हीट एनर्जी की बात हो रही है तो हीट एनर्जी, एनर्जी बहुत तरह के होते हैं, केमिकल एनर्जी होता है, तो साउंड एनर्जी होता है, तो और एनर्जी होता है, बहुत तरह के एनर्जी होते हैं। तो यहाँ पर हीट एनर्जी है, तो यहाँ पर ये जो उष्मा है उसी का क्या है, वो मात्रक है, यूनिट है। जिस तरह से केजी जो है द्रव्यमान का, वजन का मात्रक होता है, जैसे अगर दस, दस केजी लिखा हुआ है तो ये क्या है, यूनिट है। तो उसी तरह से calorie भी क्या है, एक यूनिट है, एक इकाई है, किसी क्वांटिटी को दर्शा रहा है। और वो क्वांटिटी कौन सा है, उष्मा, हीट। ठीक है, चलिए, तो one Calorie का मतलब क्या हुआ कि एक ग्राम वाटर को हम इतना हीट दिए, अमाउंट ऑफ हीट जो एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ा दे। अगर 10 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है एक ग्राम वाटर का, तो हम जो हीट दे रहे हैं और 10 डिग्री सेल्सियस जो 11 डिग्री सेल्सियस हो जा रहा है, मतलब एक डिग्री जो बढ़ जा रहा है, तो एक डिग्री बढ़ाने में जितना उष्मा खर्च हुआ है उस उष्मा की मात्रा को हम लोग एक calorie कहेंगे। मुझे उम्मीद है कि यदि आप बातों को सुने होंगे सही ढंग से तो समझ में आ गया होगा कि भाई एक calorie कितना होता है। उष्मा की मात्रा है, एकदम छोटी सी उष्मा की मात्रा, ज्यादा नहीं, छोटी सी, बस एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है एक ग्राम वाटर को, ठीक है, बस वही कहलाता है एक calorie. चलिए दोस्तों, और इसमें प्रेशर जो है सेम होना चाहिए, प्रेशर जो है चेंज नहीं करना है आपको, ठीक है। प्रेशर चेंज करने से चीजें फिर चेंज होने लगती है। चलिए दोस्तों, यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई होगी कि डेफिनेशन क्या कहता है। अब हम लोग जो खाने पीने वाला सामान खरीदते हैं उसमें लिखा रहता है कि भाई इसमें 2000 किलो calorie इसमें एनर्जी है, उसमें 500 किलो calorie है, ठीक है। यहाँ पर एक्चुअली calorie क्या है भाई, यूनिट है एनर्जी का, क्लियर। चलिए, अगर दोस्तों जो भी हम लोग खाते हैं बेसिकली उसमें क्या होता है, Carbohydrates होते हैं। चलिए उसी को लिखते हैं यहाँ पर। फर्स्टली क्या होता है, Carbohydrates, Carbohydrates. अगर सेकंड में हम देखें तो Proteins होते हैं, प्रोटीन, तीसरा नंबर में देखें तो फैट, जिसको वसा हम लोग कहते हैं। तो ये तीन चीजें होती है बेसिकली, और यही तीनों चीजों में calorie पाया जाता है, एनर्जी पाया जाता है। अगर हम वाटर में बात करें, हम लोग पानी भी पीते हैं, वाटर या फिर हो गया मिनरल यानी खनिज, ठीक है, खनिज लवण, या फिर और भी तरह की चीजें, उसमें भाई एनर्जी नहीं होता है। वो हम लोग डायरेक्टली ले रहे हैं, ले रहे हैं, मिनरल है, वाटर है, उस, उस, उससे आपको एनर्जी नहीं मिलेगा। या फिर विटामिन हो गया, विटामिन से भी आपको एनर्जी नहीं मिलता है। एनर्जी अगर मिलता है आपको तो फिर वो कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है और फैट है। अब कार्बोहाइड्रेट से कितना मिलता है आपको एनर्जी, प्रोटीन से कितना मिलता है, फैट से कितना मिलता है, ये भी आप समझ लीजिए। देखिए, अगर एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट रहे, एक ग्राम अगर आप कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट का मतलब क्या हुआ, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया, ये सब क्या है, Carbohydrates हैं। ग्लूकोज के विषय में तो आप जानते होंगे, समझिए क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। तो अगर वो एक ग्राम है तो उससे हमें चार calorie ऊर्जा मिलेगा, चार calorie, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। एक calorie आपको हम समझा चुके हैं यहाँ पर, तो चार calorie, calorie जो है आपको समझ में आ रहा होगा। और दोस्तों इसी तरह अगर हम प्रोटीन का बात करें तो अगर यहाँ पर भी एक ग्राम हम प्रोटीन लेते हैं तो इससे भी ऑलमोस्ट चार calorie ऊर्जा जो है सो निकलता है, एमिट होता है। अब अगर हम फैट की बात करें, वसा की, जैसे तेल वगैरह जो रहता है, तेल घी, ये सब, ये सब फैट है, वसा है। तो अगर हम एक ग्राम वसा का यूज करते हैं तो उससे नौ calorie ऊर्जा मिलता है। तो सबसे ज्यादा ऊर्जा किससे मिलता है हमें? फैट से, वसा से। जिसको जिसको मोटा होना है इस तरह से देखिए, मोटा आदमी का हम चित्र बना रहे हैं इस तरह से, जिसको बनना है भाई, ठीक है, सर रहेगा छोटा और शरीर रहेगा इतना बड़ा, तो भाई आप फैट का केवल दे दनादन यूज कीजिए, क्योंकि भाई ये जो आप जो एनर्जी यूज कर रहे हैं ना, ये जो calorie यूज कर रहे हैं, जितना ज़्यादा आप एक दिन में calorie यूज करेंगे, जैसे मान के चलिए आपको एक दिन में दो हज़ार की जरूरत थी और आप डेली डेली तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, क्योंकि तेल वगैरह आप खूब खा रहे हैं, एकदम तेल एकदम रगड़ के खाते हैं, ठीक है, तो फिर इससे आपका वजन बढ़ने की चांसेस ज़्यादा होती है, ठीक है। आप वजन पर कंट्रोल भी कर सकते हैं calorie का उपयोग कम करके। आपको कितना एक दिन में कितना calorie ऊर्जा खपत करना चाहिए, कितना लेना चाहिए आपको डाइट में, खाना में, ये भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ये चीज़ डिपेंड करता है आपके उम्र पर, आपके लंबाई पर, आपके साइज के ऊपर। तो अगर इस पर भी वीडियो आप बनाने के लिए कहिएगा तो बारीकी के साथ बना देंगे। उसका एक फार्मूला होता है, फार्मूला में सारा चीज़ पुट करेंगे कि आपका हाइट इतना है, आपका उम्र इतना है, आपका ये इतना है, तो फिर निकल जाएगा कि आपको एक दिन में कितना calorie लेना है, ठीक है। तो उस पर अगर वीडियो बनाने के लिए कहिएगा तो बना देंगे, कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए खैर, तो दोस्तों ये सब बातें हुई, यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट का हम बात कर लिए कि भाई इतना इतना calorie जो है सो निकलेगा एक ग्राम अगर हम यूज करते हैं तो। ठीक है, चलिए मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए थोड़ा सा हम दैनिक जीवन में आते हैं। जैसे अगर आप सब्जियां खाते हैं, क्या खाते हैं? सब्जियां। तो सबसे फर्स्टली हम बात करते हैं सब्जी का, वेजिटेबल्स का। दोस्तों यदि अगर आप सब्जी खाते हैं तो उसमें अगर 100 ग्राम सब्जी हो, 100 ग्राम सब्जी को आप डायरेक्टली खा जाते हैं तो उससे ऑलमोस्ट 20 calorie, 20 calorie ऊर्जा आपको मिलेगा। कोई भी सब्जी आप ले लीजिए, चाहे बंधा गोभी हो, फूल गोभी हो, गाजर, गाजर भी ले सकते हैं, मूली वगैरह, तरबूज वगैरह, खीरा हो गया, ठीक है, जितने प्रकार के लगभग में सब्जियां हैं ऑलमोस्ट, लगभग, एग्जैक्ट नहीं है भाई, एग्जैक्ट कैसे हो सकता है, सभी सब्जियों का हम बात कर रहे हैं। तो 20 calorie के आसपास आपको एनर्जी मिलेगा, ऊर्जा मिलेगा। ठीक है, तो सब्जी में ज्यादा एनर्जी नहीं होता है, उसमें और भी विटामिन्स वगैरह होती है, मिनरल्स वगैरह होते हैं। खैर चलिए अब दोस्तों अगर हम बात करें फल का, फ्रूट्स का, और यदि हम फल 100 ग्राम लेते हैं, जैसे 100 ग्राम आप सेब ले लिए, 100 ग्राम आप संतरा ले लिए, 100 ग्राम अंगूर ले लिए, तो 100 ग्राम फल में जो है आपको ऑलमोस्ट 50 calorie ऊर्जा मिलेगा। 100 ग्राम फल खाइए, 50 calorie ऊर्जा पाइए। ठीक है, ये सब में देखिए ऊर्जा आपको कम मिल रही है, लेकिन विटामिन्स वगैरह, मिनरल्स वगैरह बहुत भरपूर मात्रा में मिलता है आपको। ये सब का सेवन ज़्यादा करना चाहिए। अगर आपको शरीर का वेट आपको मेंटेन रखना है तो सब्जी और फल का ही ज़्यादा प्रयोग करें। ठीक है, और यही अगर हम बात करें अनाज का, अनाज में हम चावल गेहूं को भी अगर ऐड कर दें इसमें, तो चावल गेहूं, जैसे चावल बना करके आप खाते हैं, गेहूं से आटा बनता है, फिर आटा से आप रोटी बना करके खाते हैं, तो सारा चीज़ अगर इसी में ले लें। और दोस्तों यदि आप इसका 100 ग्राम यूज करते हैं, 100 ग्राम आप चावल को उबाल करके, ठीक है, उसको भात बना करके खाते हैं, या फिर 100 ग्राम आटा है उसको रोटी बना करके खाते हैं, तो उससे लगभग में आपको 400 calorie, 400 calorie ऊर्जा मिलता है। ये एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन उतना के आसपास आपको एनर्जी मिलेगा। तो सोचिए, और सबसे ज्यादा आपको चावल में मिलेगा, रोटी में थोड़ा सा कम होता है क्योंकि उसमें प्रोटीन की मात्रा ज्यादा हो जाती है, लेकिन प्रोटीन से भी तो भाई 4 calorie निकल रहा है। तो कुल मिलाकर के आप ये सब मैदा या फिर बेसन या तो फिर गेहूं का आटा हो गया या फिर चावल हो गया, ये सब लगभग 100 ग्राम अगर आप यूज करते हैं तो फिर उससे 400 calorie मिलेगा एनर्जी। ठीक है, तो ये सब बात आपको ध्यान में रखना है। हाँ दोस्तों, यहाँ सब्जी में, सब्जी में यहाँ से आप आलू को निकाल लीजिए, क्या चीज़ को, आलू को, और यहाँ फल में से केला को निकाल लीजिए। तो ये सब में थोड़ा सा जो है एनर्जी आपको ज़्यादा मिलती है। जैसे सब्जी में अगर हम देखें तो 20 calorie जो बोल रहे थे ना, अगर आलू का बात करें तो 50 calorie जो है अकेले निकालता है। 100 ग्राम अगर आलू रहेगा तो 50 किलो, अ, 50 calorie ऊर्जा निकलेगा। और अगर यहाँ पर हम देख रहे हैं कि भाई फल में 100 ग्राम यूज कर रहे हैं तो 50 calorie निकल रहा है, तो यहाँ केला में जो है लगभग 100 calorie एनर्जी रिलीज होता है। तो ये सब बातें हैं। और अगर आप गुलाब जामुन की बात करें, जो गुलाब जामुन होता है जो खोआ वगैरह से, मैदा ये सब चीनी वगैरह से बनता है, भाई उसमें एक गुलाब जामुन में लगभग में अढ़ाई तीन सौ calorie एनर्जी रहता है। अगर उसको आप लेते हैं तो अढ़ाई तीन सौ calorie समझिए आप ले रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। और दोस्तों ये जो calorie है, जितना ज़्यादा आप लेंगे आपका मोटाई बढ़ने की चांसेस ज़्यादा हो जाएगी। अगर हम औसतन देखें तो एक, अ, मानव एक दिन में लगभग 2000 calorie जो है लेना चाहिए, 2000 calorie. ये आपकी एक्टिविटी पर भी डिपेंड करता है। अगर आप ज़्यादा वर्क करते हैं, वर्कआउट करते हैं, ज़्यादा काम है आपका, हार्ड वर्क है, तो 2500 calorie भी जा सकता है। अगर आप दिन भर बैठे रहते हैं, कुछ नहीं करते हैं, तो 1800 calorie अगर एक दिन में ले रहे हैं तो भाई काफ़ी है, उससे ज़्यादा मत लीजिए। क्योंकि आप जितना मान के चलिए आप कुछ काम नहीं करते, आप बैठे हुए हैं और calorie बहुत ज़्यादा मात्रा में, चावल खा रहे हैं, रोटी रगड़ के खा रहे हैं, ठीक है, फल, फल वगैरह सब्जी वगैरह कम खा रहे हैं, तो फिर आपका जो है मोटाई बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाएगी। लेकिन यही अगर आप इसमें कंट्रोल करेंगे, ये सब की मात्रा ज़्यादा खाएंगे, तो फिर आपका जो वजन है वो कंट्रोल में रहेगा। ठीक है, बस में आ रही है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको सारा चीज़ समझ में आ रहा होगा एकदम बारीकी के साथ। देखिए कुछ लोग सोचते हैं ना कि सर हम बैठे रहेंगे दिन भर तो 1800 calorie की ऊर्जा की आवश्यकता क्यों पड़ेगी, इतना नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि हम बैठे हुए कुछ तो काम कर रहे हैं ही नहीं। भाई आप काम कितनों नहीं करते हैं, अंदर में काम होते रहता है। आपका हृदय धक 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 धड़क रहा है, आप सांस ले रहे हैं बार बार, बार बार आपका छाती ऊंचा हो रहा है, फिर नीचे, फिर फिर ऐसे हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बहुत सारी चीजें हो रही है। आप बैठे हुए भाई तो आंख को भी पलक ऐसे ऐसे झपका रहे हैं, वहां पर भी एनर्जी खर्च हो रहा है, हाथ पैर इधर कर रहे हैं उसमें भी एनर्जी खर्च हो रहा है। वो सब एनर्जी आएगा कहाँ से? यही सबसे आता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट से, तो वही calorie के रूप में यूज होता है। तो ये सब चीजें हैं दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको हर चीजें समझ में आ गई होगी। अगर और भी बारीकी के साथ इसका वीडियो आप चाहते हैं तो और भी बारीकी के साथ हम बना देंगे। आपको कितना calorie एक दिन में लेना चाहिए, आप कौन सा काम करते हैं, आपके हाइट वेट के अनुसार जो है सो कैलकुलेट करके चीजें आती है, तो उस पर भी अगर वीडियो बनाने के लिए कहेंगे तो बना देंगे। लेकिन चलिए आज यहीं तक आपको समझाते हैं, बाकी बात एक ही दिन में तो सारा चीज पॉसिबल नहीं है। अब देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में।